हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों मेरा नाम है Pankaj Sarawagi. I am a chartered accountant by qualification. मैंने अपना CA that is chartered accountancy course जो है 2009 में कंप्लीट किया था और 2009 से ही मैं टीचिंग लाइन में हूं। अगर बात करें CMA Inter लेवल पे, तो CMA Inter लेवल पे कॉस्ट अकाउंटिंग मैं टीच करता हूं, cost and management accounting and financial management का जो सब्जेक्ट है वो मैं टीच करता हूं, और operations management and strategic management का जो सब्जेक्ट है वो मैं टीच करता हूं, that is OMSM। हम ये जो क्लासेज रिकॉर्ड करते हैं, वीडियो क्लासेज रिकॉर्ड करते हैं, ये स्टूडियो रिकॉर्डिंग होती है। ये वो वाली रिकॉर्डिंग नहीं है कि बच्चा सामने बैठा है और हम फेस टू फेस पढ़ा रहे हैं, वही रिकॉर्डिंग आपको उठाकर दे दी। नहीं, स्पेसिफिकली वीडियो क्लासेज अलग से रिकॉर्ड की जाती है ताकि आपको बेटर तरीके से अंडरस्टैंडिंग बन सके। क्योंकि होता क्या है, जब फेस टू फेस क्लासेज होती है तो बच्चा सामने होता है, वो अपना डाउट इमीडिएटली हमसे पूछ सकता है। बट वीडियो क्लासेज में नो डाउट आप अपने डाउट क्लियर कर सकते हो। आपको एक स्पेसिफिक टाइम अलॉट किया गया है डेली बेसिस पे 1 आवर का, जिसमें आप डाउट अपने क्लियर कर सकते हो। लेकिन फिर भी इमीडिएटली आप नहीं पूछ रहे, इस वजह से हमारी कोशिश ये होती है कि वीडियो क्लासेस इस तरीके से बनाई जाए ताकि डाउट जो है वो 0% लेवल पे रहे। बट फिर भी आपको अगर किसी भी तरीके के डाउट आते हैं, आप हमें स्पेसिफिक टाइमिंग पे कॉल करके अपने डाउट ऑफ कोर्स क्लियर कर सकते हैं, उसमें किसी तरीके की कोई दिक्कत नहीं होती। आज जो हम सब्जेक्ट स्टार्ट करने वाले हैं अपना, वो है आपके CMA Inter ग्रुप 2 का सब्जेक्ट। सर CMA Inter में ग्रुप 2 में जो सबसे पहले पेपर आता है that is paper number 9, वो है OMSM, operations management and strategic management. ये आज हम स्टार्ट कर रहे हैं और आज हमारा टारगेट केवल और केवल ये है कि सर ऑपरेशंस मैनेजमेंट और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट ये जो सब्जेक्ट है इसमें क्या कंटेंट हमें कवर करना है, किस तरीके से हमें कवर करना है और हमारा एग्जाम का नॉर्मली पैटर्न क्या रहता है। तो सबसे पहले मेरे पास एग्जाम का पैटर्न ही है, क्योंकि देखो हम प्रिपरेशन क्यों कर रहे हैं, हम OMSM क्यों पढ़ रहे हैं? सर हम OMSM पढ़ रहे हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ताकि हम अच्छे से अच्छे मार्क्स लेकर आ सकें एग्जाम में। तो एग्जाम का जो पैटर्न होगा उसी के अकॉर्डिंगली अगर आप चीजों को समझोगे तो आपके लिए कहीं ना कहीं एग्जाम में एक बेनिफिट होगा कि सर हाँ, जिस तरीके से हम चीजों को देखकर आए हैं उसी तरीके से एग्जाम में भी आई है, तो हम उसको इजीली हैंडल कर पा रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपके साथ एग्जाम का पैटर्न डिस्कस करूंगा। ये जो हमारा OMSM का पेपर होता है, 100 मार्क्स का पेपर अपने को अटेम्प्ट करना है।
आपके CMA Inter में जितने भी पेपर्स हैं हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के सारे पेपर होते हैं। हाँ, नो डाउट चॉइस आती है जिसकी वजह से वो हंड्रेड मार्क्स का जो पेपर होता है टोटलिटी में आपका 124 नंबर के आसपास का पेपर आता है। इवन 124 भी क्यों, 127 के आसपास का या फिर मैं कहूं 130 के आसपास का पेपर आता है। लेकिन आप मेंटली ये सेट करो सर 100 नंबर का पेपर अटेम्प्ट करना है अपने को, तो तो 100 नंबर का OMSM का पेपर है जिसमें दो पेपर कवर किए गए हैं, एक है ओएम और एक है एसएम। एक है ओएम और एक है एसएम। ओएम की वेटेज है 70% की और एसएम की वेटेज है 30% की। OM that is operations management 70% weightage रखता है और SM that is strategic management की 30% की यहां पे वेटेज है। जो एसएम है वो प्योर थ्योरी है, लेकिन जो ओएम है वो प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों है। मैं हमेशा पी वर्ड यूज करता हूं प्रैक्टिकल के लिए और टी यूज करता हूं थ्योरी के लिए। जब भी मैं आपको कोई चैप्टर स्टार्ट कराता हूं या करवाऊंगा तो मैं आपको हमेशा बताता हूं कि ये चैप्टर प्रैक्टिकल है या थ्योरी या फिर दोनों। उसके पीछे रीजन ये होता है कि मेंटली हमारे माइंड में सेट हो जाता है कि इसमें प्रैक्टिकल चलेगा या थ्योरी चलेगा या दोनों ऑप्शन चलेंगे, दोनों पॉइंट चलेंगे। तो ओएम में आपको प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों देखने को मिलेंगे और एसएम टोटली आपका 30% जो पेपर आएगा वो थियोरिटिकल होगा। अभी जो लेटेस्ट हमारे एग्जाम का पैटर्न है सर, लेटेस्ट हमारा जो एग्जाम का पैटर्न है तो हमारा जो पेपर आता है वो चार सेक्शंस में आता है। Section A, section B, section C और सेक्शन डी। तो आपका जो पेपर आएगा वो चार सेक्शंस में आएगा, section A, section B, section C और सेक्शन डी। सर ये चार सेक्शन क्या हैं? सेक्शन ए में आपसे एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एमसीक्यू मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। हर क्वेश्चन के साथ चार ऑप्शन होंगे, जो करेक्ट ऑप्शन है वो आपको सिलेक्ट करना है। और जो लेटेस्ट हमारा एग्जाम होता है वो ऑनलाइन में होता है। ऑनलाइन हमारे एग्जाम है, हंड्रेड मार्क्स का पेपर चार सेक्शन के अंदर OMSM. सर सेक्शन ए में आपको 20 एमसीक्यू देखने को मिलेंगे एक एक नंबर के, 20 क्वेश्चन एक एक नंबर के कंपलसरी हैं, 20 के 20 क्वेश्चन अपने को अटेम्प्ट करने। इस 20 मार्क्स में अगर मैं OMSM की बात करूं तो आपको यहाँ पे ओएम 14 इंटू वन देखने को मिलेगा, मतलब 14 क्वेश्चन ओएम के देखने को मिलेंगे एक एक नंबर के, और एसएम के आपको 6 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एक एक नंबर के। इस तरीके से आपका सेक्शन ए में 20 क्वेश्चन होंगे, कंपलसरी है करने।
सर सेक्शन बी में एसएक्यू, एसएक्यू का मतलब होता है शॉर्ट आंसर क्वेश्चन, मतलब सेक्शन बी में ऐसे क्वेश्चन होंगे जिनका आपको आंसर शॉर्ट में देना है। शॉर्ट का मतलब है कई क्वेश्चंस ऐसे फॉर्म किए जाते हैं जिसका आंसर केवल एक वर्ड होता है, वन वर्ड आंसर हो सकता है। Like fill in the blanks like दे देते हैं, बस एक ही वर्ड आपको उसका आंसर लिखना है, होता हालांकि वो दो नंबर का है। तो एसएक्यू का मतलब है शॉर्ट आंसर, छोटे आंसर लिखने हैं, वन वर्ड हो सकता है आंसर, या फिर एक line answer, one line answer हो सकता है। मैक्सिमम टू मैक्सिमम मैं बात करूं आपको दो लाइन से ज्यादा का आंसर सेक्शन बी में किसी भी क्वेश्चन का नहीं देना। सेक्शन बी में आपसे दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सेक्शन बी में आपसे दस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और हर, हर एक क्वेश्चन की वेटेज जो है वो दो दो नंबर देखने को मिलेगी। दस क्वेश्चंस होंगे, दो दो नंबर की आपको वेटेज देखने को मिलेगी। अगर इसमें मैं बात करूं तो आपको ओएम के इसमें सेवन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे दो दो नंबर के, और एसएम के आपको इसमें तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे दो दो नंबर के। या तो वन वर्ड लिखना है आंसर में, वन लाइन या maximum to maximum two line answer, दो लाइन से ज्यादा बड़ा आंसर आपको यहां पे नहीं देना। इसके बाद जो सेक्शन सी है वो है एलएक्यू। एलएक्यू की फुल फॉर्म होती है सर लॉन्ग आंसर्ड क्वेश्चन। इसमें आपको कुछ ऐसे क्वेश्चन दिए जाएंगे जिनके आंसर आपको लॉन्ग में देने, डिटेल में देने, लेंदी आंसर आपके सामने रखने आपको। सर इसमें आपको छह क्वेश्चंस दिए जाएंगे बारह बारह नंबर के। सेक्शन सी में छह क्वेश्चंस दिए जाएंगे आपको, क्वेश्चन नंबर one two three four five six, बारह बारह नंबर के क्वेश्चन। और ये जो छह क्वेश्चंस होंगे इनमें भी पार्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। जैसे क्वेश्चन नंबर वन के दो पार्ट हो सकते हैं, ए और बी, छह छह नंबर के। हो सकता है तीन पार्ट बना दिए जाएं चार चार नंबर के, या और भी कोई बाइफिकेशन हो सकता है, लाइक सर एक क्वेश्चन छह नंबर का, एक चार नंबर का, एक दो नंबर का। बट छह क्वेश्चन होंगे, क्वेश्चन नंबर वन बारह नंबर का होगा, क्वेश्चन नंबर सेकंड भी बारह नंबर का होगा, थर्ड भी बारह नंबर का, इस तरीके से छह क्वेश्चंस होंगे बारह बारह नंबर के। उसमें इंटरनल भी आपको ए पार्ट, बी पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट मैक्सिमम देखने को मिल सकते हैं। लेकिन सर ये छह क्वेश्चन जो है ये आपको छह के छह सारे अटेम्प्ट नहीं करने, हमें इसमें से केवल चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं आउट ऑफ सिक्स। तो ये जो छह क्वेश्चन है इसमें से आपको केवल और केवल चार क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने। और इसमें अगर मैं बात करूं तो पहला जो सेक्शन है वो आपको थ्योरी क्वेश्चन देगा। सेक्शन बी में भी आपको थ्योरी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, बट जो सेक्शन सी है इसके अंदर आपको प्रैक्टिकल एंड थ्योरी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। मतलब सेक्शन सी में आपको प्रैक्टिकल प्लस थ्योरी देखने को मिलेगा। अब सर इसके अंदर 12-12 नंबर के 6 क्वेश्चंस हैं, जिसमें से अपने को 4 यहां पे अटेम्प्ट करने होते हैं। 12-12 नंबर के 6 क्वेश्चंस हैं जिसमें से आपको 4 अटेम्प्ट करने। इसमें आपको बाइफर्केशन कुछ इस तरीके से दे दिया जाएगा कि 70-30 का प्रोपोर्शन बन जाए। मतलब स्पेसिफिकली ये नहीं कहूंगा कि क्वेश्चन नंबर 1 12 नंबर का जो है वो ओएम का ही होगा, नहीं, जरूरी नहीं है। क्वेश्चन नंबर 1 जो है सेक्शन सी में हो सकता है उसके अंदर आपको 8 नंबर का से एग्जांपल ओएम का पोर्शन दे दिया जाए, कोई 4 नंबर का एक एसएम का क्वेश्चन दे दिया जाए, फिर एक 2 नंबर का ओएम का क्वेश्चन दे दिया जाए। तो कोई भी पार्ट हो सकते हैं, बट एग्जामिनर 70-30 प्रोपोर्शन का ध्यान आपके सामने रखेगा, आप इस चीज का ध्यान रखो। मतलब सेक्शन सी में ओएम भी होगा, एसएम भी होगा, उसकी वेटेज अकॉर्डिंगली क्वेश्चंस में दे दी जाएगी। प्रैक्टिकल भी होगा सर, थ्योरी भी होगा। कितना प्रैक्टिकल और कितना थ्योरी, तो इसमें अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको एज सच ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि सर इतने नंबर का प्रैक्टिकल होगा ही होगा, इतने नंबर का थ्योरी होगा ही होगा। बट इसमें 4 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, मतलब 48 मार्क्स का आपको पेपर अटेम्प्ट करना है। अगर मैं 48 मार्क्स का पेपर अटेम्प्ट कर रहा हूं तो आप मान के चलो मोटा मोटी 15 नंबर का तो एसएम होगा, क्योंकि 48 का आ, अगर मैं 30% करता हूं तो सर 14.4 होता है, तो 14 या 15 मार्क्स के आपके एसएम के क्वेश्चन होंगे, तो इसका मतलब 33 मार्क्स का आपको ओएम अटेम्प्ट करना है। अब एसएम तो थ्योरी है ही पूरा का पूरा, जैसा कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। सर जो ओएम है 33 मार्क्स का, इसमें आपको 10 नंबर से लेकर 20 नंबर तक की प्रैक्टिकल देखने को मिल सकते हैं। 10 से 20 नंबर तक के प्रैक्टिकल, और बाकी जो बच जाएंगे, अगर मैं 10 नंबर की बात करूं तो 23, 20 नंबर की बात करूं तो 13, मतलब 13 से 23 नंबर तक के आपको यहाँ पे थ्योरी क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। हालांकि मैं आपको बता दूं कि प्रैक्टिकल ओएम में पहले ज्यादा आता था, बट अभी जब से ये ऑनलाइन एग्जाम का पैटर्न आया है हमारे सामने, तब से थ्योरी पोर्शन ज्यादा बढ़ा दिए ओएम के अंदर और प्रैक्टिकल पोर्शन कम कर दिए। फिर भी आपको कम से कम 10 नंबर के प्रैक्टिकल क्वेश्चन सेक्शन सी में ओएम के देखने को मिल ही जाएंगे, और 6 में से 4 ही आपको अटेम्प्ट करने हैं। और सेक्शन डी जो है उसमें केस स्टडीज आएगी, 2 क्वेश्चन होंगे 6-6 नंबर के, तो एक क्वेश्चन ओएम का होगा और एक क्वेश्चन एसएम का होगा। 6 नंबर का ओएम का क्वेश्चन होगा और 6 नंबर का इसमें एसएम का क्वेश्चन होगा। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि 8 नंबर का ओएम का क्वेश्चन दे दे और चार नंबर का एसएम का क्वेश्चन दे दे। क्योंकि वैसे ये बारह नंबर का क्वेश्चन है तो बारह में अगर मैं थर्टी परसेंट की बात करूं, चार ही नंबर का एसएम का क्वेश्चन होना चाहिए, बट थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर देते हैं, जिसकी वजह से कई बार छह छह तो कई बार आठ और चार नंबर तक का क्वेश्चन हो सकता है। तो मेनली आप ये मान के चलो आठ नंबर का आपको ओएम का दिख जाएगा इसमें और चार नंबर का एक एसएम का क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। अगेन मैं कहूंगा एसएम तो थ्योरी है ही, ओएम में मैं बात करूं तो केस स्टडी में ओएम में आपको प्रैक्टिकल पोर्शन देखने को मिलता है। तो वी कैन से सर ये जो OMSM है इसमें जब से ऑनलाइन एग्जाम हमारा होना शुरू हुआ है तब से थ्योरी जो है वो प्रैक्टिकल को डोमिनेट कर रही है। पहले अगर मैं बात करूं तो अराउंड 45 मार्क्स के आसपास तक प्रैक्टिकल पोर्शन रहता था, लेकिन जब से ऑनलाइन एग्जाम हुआ है तब से अराउंड 20 से लेकर 30 मार्क्स तक, 20 से लेकर 30 मार्क्स तक प्रैक्टिकल पोर्शन रहता है, बाकी इसके अंदर थ्योरी आपको देखने को मिलती है। तो आज का एग्जाम का हमारा पैटर्न क्या है सर, चार सेक्शन में पेपर होगा, section A, section B, section C, section D. Section A में 20 एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, जो कि हम अपनी क्लासेस में अलग से ही एमसीक्यू डिस्कस करते हैं। Section B SAQ short answer question, sir हम क्लासेस में साथ के साथ एमसीक्यू के साथ साथ fill in the blanks, match the following ये भी डिस्कस करते हैं, और जो शॉर्ट नोट होते हैं छोटे छोटे उसमें भी आपको इन क्वेश्चंस को करने में हेल्प मिलती है। Section C long answer question है, like short note type question. Sir इसमें मैं यही कहूंगा कि आपको advantages, disadvantages, merits, demerits, features, short note, ये सारी चीजें इसमें आती है, और प्रैक्टिकल क्वेश्चन तो प्रैक्टिकल होता ही है। और सेक्शन सी डी जो है उसमें आपको केस स्टडी ओएम की प्रैक्टिकल और एसएम की थ्योरी केस स्टडी देखने को मिलेगी। इस तरीके से हमारा एग्जाम का पेपर फॉर्म किया जाता है। सर आज जो हम डिस्कशन करने वाले हैं वो करने वाले हैं ओएम का, ऑपरेशंस मैनेजमेंट का। केवल और केवल सिलेबस हम डिस्कस करने वाले हैं आज, कोई चैप्टर में स्टार्ट नहीं करवा रहा आपको आज। तो ऑपरेशंस मैनेजमेंट, देखो ऑपरेशंस मैनेजमेंट मैं ऑलरेडी बता चुका हूं 70% वेटेज ओएम की है, तो ऑपरेशंस मैनेजमेंट 70 मार्क्स के लिए वेटेज है हमारी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आउट ऑफ 100, और इन 70 मार्क्स के लिए अपने को 7 स्टडी नोट्स हैं वो पढ़ने हैं। ये 7 स्टडी नोट कोई 7 चैप्टर्स नहीं है। आपका जो इंस्टीट्यूट है आईसीएमएआई, वो जो स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं उनके जो बाइफिकेशन होते हैं चैप्टर्स के, वो study note 1, study note 2, study note 3 इस तरीके से होते हैं। हालांकि उन स्टडी नोट के अंदर काफी सारे चैप्टर्स कवर किए जाते हैं। तो अगर मैं एज पर स्टडी मटेरियल बात करूं सर, 7 स्टडी नोट हैं जो अपने को 70 मार्क्स के लिए पढ़ने, और हम अपनी क्लासेस में आपका पूरा का पूरा स्टडी मटेरियल जो है वो कवर करके चलेंगे।
आपकी क्लासेस में क्या-क्या कवरेज की जाती है वो अगर मैं क्लियर कर दूं पहले, तो आपका ये जो OMSM का सब्जेक्ट है इसमें आपका पूरा का पूरा स्टडी मटेरियल कवर होगा, theory plus practical, theory plus practical. एक सिंगल प्रैक्टिकल क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा आपका स्टडी मटेरियल का जो हम अपनी क्लासेस में कवर नहीं कर रहे। इसके अलावा थ्योरी जो है, थ्योरी जो पैराग्राफ फॉर्मेट में आपके स्टडी मटेरियल में गिवन है उसको एक सिंपल लैंग्वेज में, बुलेट्स की फॉर्म में, पॉइंट्स की फॉर्म में हम आपके सामने लेकर आएंगे ताकि उन चीजों को याद करना आपके लिए इजी हो जाए। तो पूरा का पूरा स्टडी मटेरियल प्रैक्टिकल और थ्योरी पॉइंट ऑफ व्यू से कवरेज पूरी है। इसके अलावा जो भी आपके पास्ट पेपर्स होते हैं, एग्जामिनेशन के पेपर्स, आपको हर चैप्टर में साथ के साथ बता दिया जाएगा किस चैप्टर में किस अटेम्प्ट में कौन-कौन से क्वेश्चंस आए हुए हैं। इसके अलावा इंस्टीट्यूट ने एक बिट क्वेश्चन की बुकलेट इश्यू करी हुई है, वो हम अलग से एट द एंड कवर करते हैं। इसके अलावा इंस्टीट्यूट ने जो भी एमटीपी इश्यू करे हैं वो भी हम यहाँ पे कवर करके चलते हैं। तो स्टडी मटेरियल कवर्ड होगा, पास्ट पेपर्स कवर्स होंगे, बिट क्वेश्चंस की बुकलेट कवर होगी पूरी की पूरी, पूरा का पूरा आपका मॉक टेस्ट पेपर भी कवर होगा। तो एक तरीके से आप ये मान के चलो, हम जो अपनी क्लासेस में कवर कर रहे हैं इसके बाहर एक सिंगल मार्क का आपको एग्जाम में क्वेश्चन नहीं देखने को मिलेगा। बस आपको सिंसियरली स्टडी करनी है और जैसा आपको बोला जाए रिवीजन के लिए, होमवर्क के लिए, वो साथ के साथ आपको करते रहना है। सर सेवन स्टडी नोट कौन से हैं और इनमें कौन-कौन से टॉपिक्स कवर किए गए हैं, कौन सा टॉपिक थ्योरी है, कौन सा प्रैक्टिकल है, ये सब हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सिंपल मैं कहूं, आप मेंटली ये माइंड में थोड़ा सा रख सकते हो कि सर 70 मार्क्स का ओएम है और 7 स्टडी नोट है, तो ऑन एन एवरेज में बात करूं हर स्टडी नोट से 10 नंबर का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। ऑन एन एवरेज में बात करूं हर स्टडी नोट में से 10 नंबर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। हो सकता है किसी में से 8 का पूछ लिया जाए, किसी में से 12 का, बट ऑन एन एवरेज में बात करूं you can set your mind sir her study note important है, हर स्टडी नोट एग्जामिनर एग्जाम में पूछ लेता है। पहला जो स्टडी नोट है, देखो किसी भी सब्जेक्ट का जो पहला स्टडी नोट होता है वो हमेशा आपको एक इंट्रोडक्शन बताता है उस सब्जेक्ट के बारे में। तो यहां पे भी जो ऑपरेशंस मैनेजमेंट का पहला जो स्टडी नोट है वो है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन चैप्टर है सर, हम देखेंगे ऑपरेशंस मैनेजमेंट का इंट्रोडक्शन, ऑपरेशन मैनेजमेंट होता क्या है, इसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, क्या फीचर्स हैं, प्रोडक्शन मैनेजमेंट को कंपेयर करेंगे ऑपरेशंस मैनेजमेंट के साथ कि सर हम यहाँ पे ऑपरेशंस मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं। एक तो होता है ऑपरेशन मैनेजमेंट, ऑपरेशन को मैनेज करना, एक होता है प्रोडक्शन को मैनेज करना। सर दोनों में क्या फर्क है? क्योंकि ऑपरेशन में भी कहीं ना कहीं हम इनपुट को आउटपुट में कन्वर्ट करते हैं, प्रोडक्शन भी सर इसी को बोला जाता है, तो हम यहाँ पे दोनों में डिफरेंस भी देखेंगे। जहां पे भी आप ये डिफरेंस लाइक क्वेश्चन देखते हो, ये आप मान के चलो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि एग्जामिनर सीधा सीधा पूछता है बताओ प्रोडक्शन ऑपरेशन और मैनेज ऑपरेशंस मैनेजमेंट में क्या डिफरेंस है, पांच पॉइंट बताओ। तो इस तरीके के क्वेश्चन हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। इसके अलावा हम देखेंगे कि जो मॉडर्न ऑपरेशन फंक्शन है, जो मॉडर्न ऑपरेशन मैनेजमेंट है, उसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है और ऑपरेशंस मैनेजमेंट में रिसेंटली क्या डेवलपमेंट है, that is recent trend in production management and operations management. तो सर पहला जो चैप्टर है वो आप ये मान के चलो कि ऑपरेशंस मैनेजमेंट का एक इंट्रोडक्शन होगा, ऑपरेशन मैनेजमेंट क्या है, क्यों है, प्रोडक्शन मैनेजमेंट से किस तरीके से ये डिफरेंट है, इन सारी चीजों पे हम डिस्कशन करेंगे। साथ के साथ बात कर लेते हैं सर स्टडी नोट वन जो है वो थ्योरी है कि प्रैक्टिकल। स्टडी नोट वन की अगर मैं बात करूं, अगर कोई प्रैक्टिकल सब्जेक्ट भी होता है उसमें भी स्टडी नोट वन जो होता है वो तो थ्योरी होता है, क्योंकि इंट्रोडक्शन जो है वो थ्योरेटिकली ही होता है। और वैसे भी OMSM जो है उसमें मेजर पोर्शन आज के टाइम पे एग्जाम में थ्योरेटिकल पूछा जाता है। Study note number one pure theory आपका स्टडी नोट रहेगा। इसके बाद जो सेकंड स्टडी नोट है that is operations planning. Operations planning इसमें काफी सारे टॉपिक्स कवर किए गए हैं, जिसमें अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला जो टॉपिक आता है वो आपको देखने को मिलेगा डिमांड फोरकास्टिंग। सर हम इसमें डिमांड की फोरकास्टिंग करते हैं कि आने वाले फ्यूचर पीरियड में हमारा जो प्रोडक्ट है मार्केट में क्या डिमांड होगी। इसके अंदर आप प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी देखोगे। इसके बाद कैपेसिटी प्लानिंग और कैपेसिटी रिक्वायरमेंट। मेनली अगर मैं बात करूं कैपेसिटी प्लानिंग जो है वो पूरा का पूरा थ्योरी है, लेकिन कैपेसिटी रिक्वायरमेंट में आपको थोड़ा सा प्रैक्टिकल पोर्शन भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा फैसिलिटी लोकेशन थ्योरी है, लेकिन फैसिलिटी लेआउट, सर लेआउट किस तरीके से डिसाइड किया जाए ताकि हमारी कॉस्ट कम से कम आए और प्रोडक्ट को बनाने में टाइम कम से कम लगे, तो लेआउट जो डिसाइड करना होता है उसके आपको यहाँ पे प्रैक्टिकल पोर्शन भी देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा रिसोर्स एग्रीगेट प्लानिंग जो कि थ्योरी होगा। एमआरपी देखने को मिलेंगे, एमआरपी वन और टू। एमआरपी वन होता है material requirement planning theory, एमआरपी टू देखने को मिलेगा manufacturing resource planning again theory. Enterprise resource planning जो है सर वो भी आपको यहाँ पे थियोरेटिकल पोर्शन देखने को मिल जाएगा। और एक प्रैक्टिकल पोर्शन आपको देखने को मिलेगा इकोनॉमिक बैच क्वांटिटी का। सर ये बिल्कुल वैसे ही चलता है, अगर आपने कॉस्ट अकाउंटिंग पढ़ा हुआ है तो कॉस्ट अकाउंटिंग में आप इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी पढ़ते हो, बस वहां पे जो इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी पढ़ते हो बस उसी तरीके से यहाँ पे इकोनॉमिक बैच क्वांटिटी है। इवन आप इकोनॉमिक बैच क्वांटिटी भी पढ़ के आते हो, बैच कॉस्टिंग का टॉपिक होता है कॉस्ट अकाउंटिंग के अंदर, तो वहां पे जो बैच कॉस्टिंग आपने पढ़ा इकोनॉमिक बैच क्वांटिटी, बस वही वाला इकोनॉमिक बैच क्वांटिटी आपको यहाँ पे भी दोबारा देखने को मिलेगा और प्रैक्टिकल है। तो ऑपरेशंस प्लानिंग के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हो टेन टॉपिक्स हैं जो कवर किए गए हैं, जिसमें कुछ प्रैक्टिकल हैं तो कुछ थियोरी पोर्शन आपको देखने को मिलेगा। तो स्टडी नोट नंबर थ्री जो है वो पूरा का पूरा थियोरेटिकल पोर्शन है, designing of operation system and control, कि हम अपनी ऑर्गेनाइजेशन में जो ऑपरेशन सिस्टम डिजाइन कर रहे हैं सर किस तरीके से प्रोडक्ट डिजाइनिंग की जाए, किस तरीके से प्रोसेस डिजाइनिंग की जाए, किस तरीके से उनको कंट्रोल किया जाए, ये सब हम यहाँ पे देखेंगे। पांच टॉपिक कवर किए गए हैं बट सारे के सारे थ्योरी हैं। प्रोडक्ट डिजाइनिंग कैसे हो, प्रोसेस डिजाइन कैसे हो, प्रोसेस की सिलेक्शन कैसे की जाए अगर हमारे पास ऑल्टरनेटिव्स अवेलेबल हैं, प्रोसेस की प्लानिंग, प्रोडक्ट लाइफ साइकिल और प्रोसेस का सिलेक्शन। यहाँ पे भी प्रोसेस सिलेक्शन है और अलग से भी प्रोसेस सिलेक्शन के कुछ स्टेजेस, कुछ स्टेप्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो ये पूरा का पूरा जो स्टडी नोट नंबर थ्री रहेगा पूरा थ्योरी रहेगा, इसमें किसी भी तरीके का कोई प्रैक्टिकल पोर्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो है स्टडी नोट नंबर फोर, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और काफी ज्यादा लेंदी एक स्टडी नोट बनाया गया है जिसका नाम है production planning and control. Sir production से रिलेटेड प्लानिंग और प्रोडक्शन को कंट्रोल भी करना है। इसके अंदर मैं अगर बात करूं तो इंट्रोडक्शन जो है प्रोडक्शन प्लानिंग एंड कंट्रोल का वो थ्योरी देखने को मिलेगा। इसके अलावा time study, work study, method study and job evaluation sir ये भी थ्योरी देखने को मिलेगा। बट इस स्टडी नोट नंबर फोर में काफी सारा प्रैक्टिकल पोर्शन है, जैसे कि job allocation, assignment technique, scheduling practical है सर ये, असाइनमेंट का जो टॉपिक है प्रैक्टिकल है, scheduling practical, queuing model, simulation, line balancing, lean operation, just in time, transportation model, linear programming technique.
जो बाकी है line balancing, lean operation, just in time, ये नॉर्मली आपको थ्योरी पोर्शन देखने को मिलता है। तो एग्जाम में अगर मैं बात करूं, अगर मैं कहूं कि एग्जाम में से एग्जांपल 20 मार्क्स का प्रैक्टिकल आया तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो सर 10 से 12 नंबर का प्रैक्टिकल स्टडी नोट 4 में से आएगा। अगर 30 मार्क्स का प्रैक्टिकल आया तो यू कैन एक्सपेक्ट सर 15 से 20 नंबर का practical portion study note number 4 में से आएगा। मतलब मेजर पोर्शन प्रैक्टिकल पोर्शन जो कवर किया जाता है अपने एग्जाम में वो स्टडी नोट नंबर 4 में से किया जाता है। तो आप देखोगे जब हम अपने सिलेबस को कवर करेंगे सबसे ज्यादा टाइम हमें स्टडी नोट नंबर 4 को कवर करने में लगे और कई पार्ट्स में हम इसको कंप्लीट करें। इसके बाद जो स्टडी नोट नंबर 5 आता है that is productivity management and quality management. हम इसमें प्रोडक्टिविटी मेजर करते हैं कि एक वर्कर की प्रोडक्टिविटी क्या है, साथ में क्वालिटी मैनेजमेंट भी यहाँ पे देखा जाता है। तो यहाँ पे आपको measurement technique of productivity index की मेजरमेंट टेक्निक देखने को मिलेगी जो कि थोड़ा सा प्रैक्टिकल पोर्शन कवर करेगा। बट इसके बाद थ्योरी पोर्शन आपको देखने को मिलेगा लाइक टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के बेसिक टूल्स और उनके सर्टिफिकेशन, और साथ में आपको यहाँ पे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन के जो स्टैंडर्ड्स हैं, बेसिक स्टैंडर्ड्स, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। जैसे आप कोई प्रोडक्ट वगैरह परचेज करते हो उस पर लिखा होता है I S O 9002, I S O 9001, तो यहाँ पे आपको मीनिंग पता चलेंगे सर I S O 9001 का क्या मतलब है, I S O 9002 का क्या मतलब है, I S O 9003 का क्या मतलब है। ये सब मीनिंग आपको यहाँ पे स्टडी नोट नंबर 5 में पता चल जाएंगे कि सर सर्टिफिकेशन तो है क्वालिटी का, बट किस तरीके की क्वालिटी का, किस किस चीज का सर्टिफिकेशन है I S O 9001, 9002, वो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। इसके बाद स्टडी नोट नंबर 6 जो आएगा आपके सामने, that will be project management. Like ये जो कंस्ट्रक्शन वगैरह के काम होते हैं, जो भी प्रोजेक्ट बेसिस पे काम होते हैं, तो सर इनकी किस तरीके से प्लानिंग होती है, किस तरीके से उनको मैनेज किया जाता है, तो आपको यहाँ पे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में प्रोजेक्ट की प्लानिंग देखने को मिलेगी कैसे होती है। और उस प्लानिंग को समझाने के लिए एक तो आपको गांट चार्ट्स देखने को मिलेंगे कि सर किस तरीके से चार्टिंग होती है प्रोजेक्ट प्लानिंग की, साथ में आपको यहाँ पे दो मेथड्स भी देखने को मिलेंगे प्रोजेक्ट प्लानिंग के, one is PERT, program evaluation and review technique, और एक आपको सीपीएम क्रिटिकल पाथ मेथड देखने को मिलेगा। सर जो पर्ट एंड सीपीएम और गांट चार्ट है ये प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से you can expect in your exam, बाकी प्रोजेक्ट प्लानिंग का थ्योरेटिकल पोर्शन भी यहाँ पे कवर किया गया।
तो पहला स्टडी नोट आपका पूरा थ्योरी था, दूसरे में मैंने आपको इंडिविजुअली बता दिया, तीसरा पूरा थ्योरी था, चौथे में इंडिविजुअली बता दिया, पांचवें में पहला पोर्शन प्रैक्टिकल बाकी थ्योरी, सिक्स में भी मैंने बता दिया। लास्ट जो स्टडी नोट है आपका study note number seven, sir this is the economics of maintenance, मशीनें वगैरह हैं उनका maintenance and spares management. Spares management मतलब स्पेयर पार्ट्स जो यूज होते हैं मशीनों वगैरह में, उनका मैनेजमेंट कैसे किया जाए। तो यहाँ पे आपको मेंटेनेंस से related breakdown maintenance, preventive maintenance और रूटीन मेंटेनेंस देखने को मिलेगा। साथ में आपको रिप्लेसमेंट ऑफ मशीन के प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी यहाँ पे देखने को मिलेंगे और स्पेयर पार्ट्स मैनेजमेंट भी देखने को मिलेगा। इवन आपको यहाँ पे ब्रेकडाउन मेंटेनेंस और प्रिवेंटिव मेंटेनेंस में भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और स्पेयर पार्ट्स मैनेजमेंट में भी प्रैक्टिकल आपको देखने को मिलता है। ज्यादा नहीं, दो दो चार चार क्वेश्चन ही देखने को मिले, बट इन सेवेंथ स्टडी नोट के ये जो टॉपिक्स हैं इनमें आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं कि सर ब्रेकडाउन करने पे अगर रिपेयरिंग होगी क्या कॉस्टिंग आएगी, और अगर प्रिवेंटिव मेंटेनेंस हम फॉलो करें क्या कॉस्ट आएगी, कौन सा बेटर है। मशीन अगर हमारे पास लगी हुई है सर कब उसको रिप्लेस कर दें तो ऑर्गेनाइजेशन के लिए बेटर होगा, तो इस तरीके से, या स्पेयर पार्ट्स हैं कब हमें उसको रिप्लेस करना चाहिए, तो इस तरीके के क्वेश्चंस यहाँ पे आपको प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखने को मिलेंगे। तो ओएम में नो डाउट काफी सारा प्रैक्टिकल पोर्शन है जो कि पहले एग्जाम में आता भी था, अराउंड 45 मार्क्स के आसपास का प्रैक्टिकल पोर्शन आता था, बट जब से हमारे ऑनलाइन एग्जाम हुए हैं प्रैक्टिकल पोर्शन थोड़ा सा कम कर दिया है। हो सकता है आने वाले टाइम में आपको प्रैक्टिकल पोर्शन बढ़ जाए थोड़ा सा। अपने को तो यहाँ पे अपनी क्लासेस में प्रैक्टिकल भी बहुत अच्छे से कवर करना है और थ्योरी भी बहुत अच्छे से कवर करनी है। थ्योरी को अच्छे से कवर करने के लिए हमने क्या किया हुआ है, अपने नोट्स को, सारी चीजें वही है जो आपके स्टडी मटेरियल में है, लैंग्वेज भी वही होगी, बट हमने क्या किया है, जो चीजें पैराग्राफ फॉर्मेट में थी, जो मोनोटोनस चीजें थी जिनको पढ़ने में ऐसा लगता था स्टडी मटेरियल से कि यार कैसे पढ़े इसको, एक पैराग्राफ शुरू होता है एक पेज पे, दूसरे पेज पे जाके खत्म होता है, कैसे इसको पढ़ा जाए, हमने उसको सिंपल तरीके से प्रेजेंट किया है, पॉइंट्स में प्रेजेंट किया है, बुलेट्स की फॉर्म में प्रेजेंट किया है। और अगर कहीं पे सिंपल लैंग्वेज पॉसिबल हो सकती थी तो लैंग्वेज भी थोड़ी बहुत चेंज करी है, but exam point of view से वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करेक्ट होगा, एक्यूरेट होगा। तो इस तरीके से फॉर्म किया है कि आपको OMSM का जो सब्जेक्ट है वो काफी ज्यादा इजी लगेगा थ्योरी होने के बावजूद भी। और ये हमारे कुछ रिजल्ट्स हैं। लेटेस्ट अगर मैं बात करूं तो 95 मार्क्स सोनू राजरवाल है, उनके मेरे सब्जेक्ट में देखने को मिले थे। इसके अलावा आस्था के भी 95 मार्क्स है। इसके अलावा काफी सारे हमारे बेटर रिजल्ट्स हैं, अच्छे अच्छे रिजल्ट्स हैं।
जो कि बच्चों ने हमें दिए हैं। हम नहीं कहेंगे कि हमने बच्चों को दिए हैं, बच्चों ने हमें रिजल्ट दिए हैं। और आपसे भी यही उम्मीद है कि आपसे भी हमें इसी तरीके का रिजल्ट देखने को मिले। और तभी आप देखोगे मैंने ये जो रिजल्ट्स में पहली लाइन है ये ब्लैंक छोड़ रखी है। क्यों छोड़ रखी है सर? आपके लिए छोड़ रखी है। मेरी एक्सपेक्टेशन है आप लोगों से 95 से ऊपर मार्क्स लेकर आओ, ताकि मैं आपका नाम यहाँ पे फर्स्ट रो में लिख सकूं। तो यही मेरी एक्सपेक्टेशन आपसे और यही मेरी कोशिश रहेगी। मेरी तरफ से मैं अपना 100% दूंगा कि आप 96 मार्क्स अचीव कर सको, आप 96 मार्क्स अचीव कर सको। इसके लिए मैं अपनी तरफ से 100% दूंगा, आपको भी अपनी तरफ से 100% देना है ताकि हम मिलके इस टारगेट को अचीव कर सकें। तो ये 7 स्टडी नोट्स हमें पढ़ने हैं 70 मार्क्स के लिए ऑपरेशंस मैनेजमेंट के। एसएम का मैं आज कोई डिस्कशन नहीं कर रहा। जब हमारा एसएम स्टार्ट होगा तो एसएम की जो पहली क्लास होगी उसमें मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि एसएम में केवल 3 स्टडी नोट्स हैं, हर एक में से आप 10-10 नंबर के क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो, सारा का सारा थ्योरी पोर्शन उसमें रहना है। तो हमारी जो एसएम की पहली क्लास होगी उसी में हम डिस्कस करेंगे कि सर एसएम में कौन-कौन से स्टडी नोट है और हम उसकी तैयारी किस तरीके से करने वाले हैं। अब मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ज्यादा कुछ कॉपी मत करो, लेकिन आप ये जो आपका एग्जाम का पैटर्न है ये आप जरूर कॉपी करना चाहो तो कॉपी कर सकते हो। तो हेडिंग पुट कर लीजिए, पेपर नंबर 9 है CMA Inter का, operations and strategic management. Heading put कर लीजिए CMA inter group 2 paper number 9। इस तरीके की जब हम हेडिंग लिखते हैं तो एक फील आता है अंदर से, हाँ आज हम एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं, operations management and strategic management. Subject का पूरा नाम तो यही है और पूरा का पूरा जो सब्जेक्ट है मैं ही आपको कवर करवाऊंगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ओएम की कोई और फैकल्टी रहेगी, एसएम की कोई और फैकल्टी रहेगी, नहीं। 100 मार्क्स का ये जो OMSM का पेपर है पूरा का पूरा मैं खुद ही करवाता हूं। ये जो एग्जाम का पैटर्न है ये आप जरूर कॉपी कर लीजिए, ताकि आपको स्टडी करते वक्त आपके माइंड में ये बिल्कुल रहना चाहिए कि सर हमें स्टडी इस तरीके से करनी है कि अगर मेरे सामने एमसीक्यू क्वेश्चन आए मैं उसका आंसर दे सकूं, क्योंकि एमसीक्यू क्वेश्चन का आंसर देने के लिए हमें छोटी से छोटी जो चीजें होती है, छोटी से जो छोटी चीजें होती है उन पे भी ध्यान देना होता है।
जबकि यही अगर मैं कहूँ पांच पांच नंबर के ही क्वेश्चन आने हैं, डिटेल में लिखने हैं, सर उसमें एक आध वर्ड छूट भी जाए चल जाता है, बट अगर आपको एमसीक्यू क्वेश्चन का आंसर देना है, हर चीज को आपने अंडरस्टैंड करना है, कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हर पॉइंट से रिलेटेड होना चाहिए। Section B SAQ, sir SAQ में वन वर्ड आंसर आए, वन वर्ड आंसर रहेगा या फिर वन लाइन और टू लाइन। इसका मतलब वन लाइन और टू लाइन में अगर मैं बात करूं, नॉर्मली मीनिंग्स वगैरह जो होते हैं उन पे अपने को कॉन्सेंट्रेट करना है। कहीं पे भी आपको वन लाइन या टू लाइन में कोई पॉइंट खत्म होता हुआ दिखाई दे, आप समझ जाना ये वाले क्वेश्चंस ऐसे बन सकते हैं जो एग्जामिनर सेक्शन बी में पूछ ले। सेक्शन सी जो है उसमें उस तरीके के थ्योरी क्वेश्चन आते हैं कि हमारे पास दस पॉइंट है, हम उसमें से कोई भी छह पॉइंट, कोई भी आठ पॉइंट, छोटे पॉइंट है पांच पॉइंट पांच नंबर के लिए, छह नंबर के लिए छह पॉइंट लिखें, चल जाता है। तो इसके अंदर थोड़ा सा आप अगर दस में से छह पॉइंट भी याद कर लोगे चल जाएगा। प्रैक्टिकल क्वेश्चन ढेरों हम करेंगे, जितने मैक्सिमम टू मैक्सिमम पॉसिबल हैं वो सारे के सारे मैं आपको कराऊंगा, इतनी प्रैक्टिस हो जाएगी सर जितना भी प्रैक्टिकल आएगा उसमें से एक सिंगल मार्क्स का क्वेश्चन हमारा नहीं छूटेगा। और केस स्टडी जो है टू इंटू सिक्स, मैं यही कहूंगा केवल केस स्टडी नाम है, बाकी नॉर्मल क्वेश्चन जो सेक्शन सी में आते हैं वही क्वेश्चन सेक्शन डी में भी आता है। बस किया क्या जाता है, क्वेश्चन ही स्टार्ट करने से पहले एक तरीके से जो डेटा दे, देना चाहिए उनको, वो डेटा देने से पहले एक कहानी लिख दी जाती है, स्टोरी लिख दी जाती है, देन उस स्टोरी के बेसिस पे वो डेटा प्रोवाइड करवा दिया जाता है। क्वेश्चन अगर मैं बात करूं सेक्शन सी में जिस तरीके के क्वेश्चन होते हैं वैसे ही सेक्शन डी में होता है, बस एक स्टोरी बनाकर देन आपको डेटा प्रोवाइड करवाया जाता है सेक्शन डी के अंदर। तो ये जो एग्जाम का पैटर्न है ये आप कॉपी कर लीजिए, क्योंकि बाद में बार बार आपके माइंड में डाउट नहीं आना चाहिए कि सर एग्जाम किस तरीके का आएगा, एग्जाम का पैटर्न क्या होगा। बाकी सेवेंटी मार्क्स की वेटेज है ऑपरेशंस मैनेजमेंट की, ये आप कॉपी कर सकते हो। हमारी क्लासेस में study material, past papers, bit questions की बुकलेट, एमटीपी, ये सब हम कवर करके चलेंगे, तो आपको अदरवाइज कहीं से भी कुछ भी करने की जरूरत ना पड़े। अगर आप लिखना चाहो, कॉपी करना चाहो, कर सकते हो कि सर स्टडी नोट नंबर वन जो है उसका नाम है ऑपरेशन मैनेजमेंट इंट्रोडक्शन, जिसमें चार पॉइंट है, चार पार्ट है। Second study note operation planning दस पार्ट है। Study note number three designing of operational system and control पांच पार्ट है।
पांच पार्ट है। Fourth, production planning and control, sir काफी सारा प्रैक्टिकल और काफी सारा थ्योरेटिकल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। इलेवन पॉइंट्स हैं। Management and quality management, productivity management and quality management तीन पार्ट्स, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट तीन पार्ट्स और economics of maintenance and spares management sir पांच पार्ट्स। तो इस तरीके से हम हर एक पार्ट को कवर करके चलेंगे अपने क्लासेस के अंदर, अकॉर्डिंगली हम अपने सिलेबस को कंप्लीट करेंगे। तो यू कैन एक्सपेक्ट अराउंड, अगर मैं बात करूं तो अस्सी के आसपास हमारी क्लासेस हो सकती है और एक सौ पाँच से एक सौ दस घंटे में हमारा OMSM का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। तो this is all about for today. आज की क्लास का मेरा टारगेट यही था कि आपको OMSM का एक एग्जाम का पैटर्न बताना और एक सिलेबस आपके माइंड में रख देना कि सर ऑपरेशंस मैनेजमेंट के अंदर ये सिलेबस है जो हमें सेवेंटी मार्क्स के लिए कवर करना है। तो नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट क्लास में हम ऑफिशियली अपना सिलेबस स्टार्ट करेंगे, of course from study note number one, introduction to operations management. तो आप अपने माइंड को मेंटली सेट करके आइए कि सर ऑपरेशंस मैनेजमेंट में नेक्स्ट जो क्लास होगी उसके अंदर हम इंट्रोडक्शन टू ऑपरेशंस मैनेजमेंट पढ़ने वाले हैं, कुछ थ्योरेटिकल पढ़ने वाले हैं, जिससे हमें ये नॉलेज होने वाली है ये सब्जेक्ट क्या है, ऑपरेशंस मैनेजमेंट क्या होता है, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नो डाउट आपकी दो से तीन मार्क्स की वेटेज कवर कर ही देगी नेक्स्ट जो क्लास होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और स्टार्ट करेंगे introduction to operations management. Thank you, bye bye.